दोस्तों मैं जो है NBS की ऑफिसिल साइट पर हूँ और जो इस्टूडेंट पूछ रही थे कि NBS का जो है आपका JSA का फाइनल रिजल्ट कब आएगा और NBS में ही आपका जो है पूछ भी रहते बहुत सारे स्टूडेंट की TZT, PZT वालों का फाइनल रिजल्ट कब आएगा तो गाइस एक जो है ओफिसल नोटिस जो है आपे जो है जारी कर दिया गया है जो कि आज ही यानि की 11 अप्रेल को आया उस ओफिसल नोटिस को मैं जो है आपके सामने ला दूँगी तो अगर आप एक न्यू विए आने तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर देना क्योंकि इ देखें उपर लिख रहा है एन्वियस नवुद्य विधाले समीती और नोटिस है 11 अप्रेल का अब इस नोटिस में कहा क्या गया है मैं जो है आपको पढ़कर जो बता देती हूं इसमें बताया गया है कि इंटर्वियू पॉर दी पोस्ट ओफ टीजिटी साइट्स अंडर फरवरी से लेके 20 फरवरी को जो है एक्जाम हुआ था उसका ये नोटिफिकेशन जो है आउट हुआ है जिसमें टीजिटी साइंस में आपको पता होगा कि तीन सब्जेक्ट जो है कंबलसरी होते हैं इसमें साफ साफ लिखा गया कि बोट ओनी जूलोजी एंड केमिस्टरी ये सब्जेक्ट जो है टीजिटी वालों के पास होनी ही चाहिए साइंस में और इसमें ये भी कहा गया है कि अगर इसमें जो है अगर दो सब्जेक्ट एनि और दा कोर्स इसमें कहा गया कि अगर किसी के पास ओनर्स डिगरी है तो इसके पास तीन में से दो सब्जेक्ट होन की लिए जो बिस अप्रेल को जाना होगा और पता बताय है जे-चेन वि आणन्द... कर गुजुराथ जी हाँ, आपको जो है इसमें जो बताये का है कि आपको जो है अपना... जो verification की data interview के लिए जो है अपना 24 अप्रायल को आपको जो है जाना होगा और जो TZT और PCT के final result का wait कर रहे हैं तो मैं आपको बता दूं का final result जो है दो तिन दिन में जो है declare होने वाला है फिर GSOE का भी result जो आउट हो जाएगा तो इस ही अप्रायल में आपके जे ऐसे वालों की भी और आपके जो है पी आरटी और पीजिटी वालों की भी जो है नईया जो है पार होने वाली है बस आज के लिए तरह ही फिर मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी अभी के लिए thank you so much this video